खबर नानपूर कस्वे से नानपूर सरपंच मन्नी देवी ने किया कार्य बार ग्रहन ग्रामिनों ने किया स्वागत पंचाई समेती थानागाजी की ग्राम पंचाई नानपुर की नवनिर्वाचित सरपंच मन्नी देवी ने बुद्धवार को सरपंच पद का पद बाहर ग्रहन किया इस दोरान ग्रामिलों ने नवनिर्वाचित सरपंच वा उप सरपंच आकास अगरवाल का माल्यारपन कर भविय स्वागत किया इस मोके पर सरपंच मन्नी देवी ने कहा कि मैं गाउं के विकास के लिए सतद विकास के परती समर्पित रहेगी तथा उपसरपंच आकास अगरवाल ने बताये कि गाउं की विकास में किसी प्रकार की कमी नहीं आने दी जाएगी इस मोके पर ग्राविकास अधिकारी गिर्राजमेना, कूरूप सरपंच बहवानी संकर सेनी, बर्जमोन सेनी, हनुवान पाप्तियान, सुनिल कुमार सर्मा, अनिल अगरवाल, मुकेश गोटवाल, गोविंद अगरवाल, आदी जागरुकवत की मौजूद थे आज हमारे नई पंचाय सेसन का, एक नया सेसन स्टार्ट हुआ है, जिसके अंदर हम सभी जो भी जितने वार्ड मेंबर्स हैं, हमारे सरपंच साथ, साइबा, और मैं खुद उक सरपंच, यहाँ पर हम सब ने इसका नई सेसन का सुरुकवात की है, जिसके अंदर हम सब ने अपसन में मिल बैठके कुछ बाते करी और सभी का दिन्यवाद किया, साथ ही साथ गाउं और ग्राम वास्चियों से अम उनक्या पह दिल से दिन्यवाद करते हैं, कि उन्हों ने आमको यह सुब आउसर दिया, ताकि हम उनकी सेवा कर सेगे, अब अभी जैसे उपसर पंच कम उमर के उसर पंच है, क्या विकास को करते हैं इस बार नाराणपुर्जी विकास को, इस वारे में क्या कहेंगी दिशे, सार मैं भी एक नवयूक हूँ, उसे के साथ साथ हमारे जो साथी गणा है वो भी जादार नवयूक है, तो हम कुछ नया लाने की ट्राइ करेंगे, जिससे की हमारे गाओं के अंदर कुछ नया हो सके, जो कि आज से पहले कभी नहीं हुआ है, वो सब हम काम करेंगे, जो कि आज से पहले नहीं हुआ है, और इसमें हम पूरा समर्थन देंगे. आज हमारी ग्राम पंचायत नाराणपूर की नव निर्वाचित सर्पंज महोद्या स्री मति मन्नी देवी ने कर ले वाड़े जो ग्राम पंचायत तुनावते, उसमें विजय प्राफ्त की, जिसका या स्वागत समारू किया गया, और जो प्रसासा के पास चार चल रहा था आज श्री मति मन्नी देवी जी को सर्पंज साब को चार्ज का अधारत्रदान कर दिया गया, और चार्ज समनवा दिया गया, इस कारे करम में सभी जन पृतिन दी सभी वाड़ पंच और ग्राम के गणमाने सभी नागरी को पस्तित थे,